दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं cefpodoxime Proxetil Oral Suspension के बारे में, जो बच्चों के लिए सबसे अच्छा एंटीबायोटिक माना जाता है, सबसे ज़्यादा बच्चों में दिया जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ आखिर ये दवा है क्या। देखो, इसमें 100 एम जी पर 5 एम एल cefpodoxime Proxetil पाया जाता है। सिफोडॉक्सिम जो होता है cephalosporin ग्रुप की एक दवा होती है और इसका यूज़ किसी भी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। और आपको एक बात याद और रखनी है, इस दवा का यूज़ कभी हम कोल्ड फ्लू या सामान्य वायरल फीवर में नहीं करते। अब बात करते हैं इस दवा का इस्तेमाल बच्चों में किन किन कंडीशन में, किन किन बीमारियों में करते हैं। ये एक एंटीबायोटिक दवा होती है। इसका इस्तेमाल बच्चों में कान का इन्फेक्शन, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके कान में इन्फेक्शन हो जाता है, उनके कान में पस बन जाती है, तो इस कंडीशन में इस दवा का यूज़ किया जाता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको आंखों में इन्फेक्शन हो जाता है, गले में इन्फेक्शन हो जाता है, तो इस कंडीशन में इसका यूज़ कर सकते हैं। कुछ कंडीशन में ऐसा होता है बच्चों में किसी भी तरह का उनको स्किन में इन्फेक्शन हो जाता है, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, सर्दी लगने से उनको नमूने की शिकायत हो जाती है, तो इस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो जाता है, तो इस कंडीशन में बच्चों में इस दवा का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, ये दवा बच्चों और बड़ों में टाइफाइड फीवर में भी काफ़ी असरदार होती है, क्योंकि एक बहुत अच्छी एंटीबायोटिक होती है और ये आपके शरीर में इन्फेक्शन को पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मारती है। इस दवा का यूज़ हम मेनिनजाइटिस या बोन इन्फेक्शन में भी कर सकते हैं। अगर हम इस दवा के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इसके कॉमनली कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे इस दवा को लेने पर या इस दवा को छोड़ने पर कुछ बच्चों में पेट में दर्द की समस्या बन सकती है। कुछ बच्चों में क्या होता है, रैशेज़ की समस्या बन सकती है, इनको स्किन पर रैशेज़ हो सकते हैं। कुछ बच्चों में जी कच्चा होने की संभावना हो सकती है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको हल्के फुल्के दस्त भी लग जाती हैं, ये साइड इफ़ेक्ट उनको हो जाते हैं। लेकिन ये जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं कुछ समय के लिए होते हैं, लॉन्ग समय के लिए नहीं होते। इस दवा को लेने से पहले आपको एक बात और ध्यान रखनी है, अगर आपको किसी तरह की किडनी की समस्या है या आपको कोई हार्ट या लीवर से कोई जुड़ी बीमारी है या आपको अस्थमा जैसी कोई बीमारी है, तो इसके बारे में आपने डॉक्टर को ज़रूर बताना होता है। और साथ ही आपको एक बात और याद रखनी है, अगर आप पहले से कोई और एंटीबायोटिक ले रहे हैं तो आप इसका यूज़ कभी ना करें, या आपको अगर इस दवा से कोई एलर्जी है तो इस बारे में भी आपने डॉक्टर को ज़रूर बताना होता है। अब बात करते हैं इस दवा के ब्रांड नेम के बारे में, आपको किन किन नाम से मेडिकल से मिल जाती है। ये आपको सेफ डॉक्स डी एस के नाम से मिल जाती है, ये आपको सोडोक्सिम 100 के नाम से मिल जाती है, ये आपको सेफीसेफ 50 के नाम से मिल जाती है और ये आपको जीडोसेफ 100 के नाम से मिल जाती है। और भी काफ़ी ब्रांड नेम होते हैं, आपको जिन जिन नामों से मेडिकल से मिल जाती है। ये दवा जो होती है आपको पाउडर शेप में मिलती है, ये लिक्विड फॉर्म में नहीं आती। बच्चों में क्या होता है, ये जो दवा होती है पाउडर शेप में आती है, इसमें बाद में इस दवा को आपने पानी में डाइल्यूट करना होता है और डॉक्टर के द्वारा जो आपको डोज इसकी बताई जाती है कि आपने अपने बच्चों को कितनी डोज इसकी देनी होती है, उस हिसाब से आप इसकी डोज दे सकते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही चैनल के बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं आगे नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूँ वो आप तक पहुँचती रहे।